Hey guys welcome back to Shraddha gallery मैं हूँ श्रद्धा। तो चलिए बहुत ही हेल्दी सी रेसिपी बनाते हैं। रेसिपी को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है।
Hi everyone, welcome back again my new delicious tasty and very very healthy recipe. आज की रेसिपी एक गांव की रेसिपी है। तो देखिए कम इंग्रेडिएंट्स में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी बनने वाली है, तो वीडियो को स्किप ना करें। और इसमें ना हम किस चीज़ के साथ इसको खाने वाले हैं वो भी बताऊंगी और कैसे इसको पकाना है, तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए
तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ऑयल डालना है। ऑयल को अच्छे से गर्म कर दीजिए। फिर मैंने एक से डेढ़ प्याज है तो उसको बहुत ही पतला पतला काटना है और बारीक बारीक काटना है। तो प्याज को हम थोड़ा सा पकाएंगे। अब यहाँ पे लाल मिर्ची पाउडर बिल्कुल ही नहीं डालते, तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा इसमें ज़्यादा डाल डाली हूँ। तो देखिए मिर्ची डाल दिया मैंने। अब हम थोड़ा सा इसको पकाएंगे। अब आपको यहाँ पे दो टमाटर डालना है तो डाल सकते हैं, पर मैंने एक टमाटर डाला है, बड़े साइज़ का टमाटर है। और ये जो टमाटर है अच्छा पका हुआ लाल कलर का लेना है। मिक्स कर दीजिए। अब हम यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। तो ये सब हो गया है, अच्छे से मिक्स कर दीजिए। यहाँ तक देख लीजिए फ्रेंड्स, आगे भी देख लीजिए किस तरह से पकाना है और किस चीज़ से इसको खाना है वो भी बताऊंगी। बहुत ही फेमस रेसिपी है ये हमारे गांव की। तो अच्छे से मिक्स कर कर हो गया है। हम अभी ढक्कन लगाएंगे और इस जो टमाटर प्याज है उसको एक मिनट तो भी पकाना पड़ेगा। तो चलिए अब बताती हूँ मैं आज कौन सी सब्ज़ी बना रही हूँ। आज मैं लाल भाजी बना रही हूँ। तो देखिए लाल भाजी को बहुत अच्छी तरह से तीन बार अच्छे से पानी से धोना है। फिर उसको ना छन्नी में निकाल लीजिए और फिर थोड़ा सा उसको कैंची से अच्छे से मैंने कट कर लिया है। इस तरह से करना है लाल भाजी को। तो अब हम इधर देखिए ये जो टमाटर प्याज है ये भी अच्छी तरह से पक गए हैं। तो चलिए ये सारी जो लाल भाजी है हम इसमें डालेंगे। तो मैंने पहले आधा ही डाला है क्योंकि ये जो बर्तन है ना थोड़ा छोटा हुआ था, पर कोई प्रॉब्लम नहीं होती छोटा बर्तन हुआ तो भी। हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग के जो एक मिनट है ना हाई फ्लेम पर पकाएंगे, इसलिए पकाना पड़ता है। पकाने से क्या है, ये पानी छोड़ती है सब्जी तो थोड़ी कम हो जाती है, फिर हमको अच्छे से मिक्स करने के लिए प्रॉब्लम नहीं होती। तो देखिए एक मिनट बाद में ना ये थोड़ी जगह हो गई है इस बर्तन में, तो जो बची हुई लाल भाजी थी वो भी मैंने ऐड किया है यहाँ पे। और सारी लाल भाजी को अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसको पकने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता, कम से कम दस या पंद्रह मिनट में ये सब्जी पककर रेडी हो जाती है। और इसको ना बीच में एक बार हम थोड़ा चेक करेंगे, चलाएंगे भी। तो देखिए इसको, ये जो सब्जी है ना इसको
पानी छूटता है। तो पंद्रह मिनट बाद में देखिए सब्ज़ी कुछ इस तरह से पककर रेडी हो जाती है। और बहुत ज़्यादा सब्ज़ी थी, पर ये जब सब्ज़ी पककर रेडी होती है तो बहुत ही कम होती है। देखिए कितनी कम हो गई। तो इस तरह से इस सब्ज़ी को बनाना है और ये पानी भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए अभी इसको किस चीज़ के साथ में खाना है वो भी बता देती हूँ। इसको ना इस तरह से चावल के साथ में खा के देखिए फ्रेंड्स, इतना मस्त लगता है। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है इसके साथ खाना। तो इस तरह से मैंने लाल भाजी बनाई हूँ। आप भी बनाइए, अच्छी लगी है रेसिपी, लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay friends.